नमस्कार, मेरा नाम है मान, INBCN news में आप सभी का स्वागत करता हूं। सीधी बात मान के साथ। अरे भैया, पेट्रोल हो गया है सौ के पार, कहां है मोदी सरकार? 2014 में बड़े-बड़े वादों के साथ मोदी सरकार मैदान में उतरी थी। पूरे हिंदुस्तान को भरोसा था कि अब कोई नया प्रधानमंत्री आकर देश का नाम रोशन करेगा और देश को संभालेगा। सबको एक उम्मीद थी, सबको एक आस थी। जब मोदी सरकार ने कहा था कि महंगाई आसमान छू रही है और महंगाई को कम करना जरूरी है, उन्होंने ये भी कहा था कि पेट्रोल के दाम बहुत ज्यादा बढ़ गए, इसके कम होना बहुत जरूरी है। अब मोदी सरकार ने इस पेट्रोल के दाम को सौ के पार लेके गई। क्या वो वादे थे या जुमले? कैसे भरोसा किया जाए जब 2014 में पूरे हिंदुस्तान ने एक तरफा माननीय मोदी जी को जीत दिलाई थी। मिडिल क्लास फैमिली ये सोच रही थी कि अब कुछ अच्छे दिन आएंगे। हाई क्लास फैमिली ये सोच रही थी कि अब बहुत कुछ कमाया जाएगा। लो क्लास फैमिली ये सोच रही थी कि अब कुछ सेविंग होंगी और फ्यूचर बेहतरीन दिखेगा। लेकिन क्या ये सब हुआ? अब लगता है 2014 में किए गए वादे सिर्फ जुमले थे। क्या सच में जुमले थे? हम सबको एक तौर ये भी देखना चाहिए कि कोविड 19 ने पूरे देश का हाल बेहाल कर दिया, हमारी जीडीपी बहुत ज़्यादा गिर गई है। लेकिन हमने ये भी देखा है कि सरकार ने इस कोविड 19 के वक्त गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ा दी थी और बहुत सारे लोगों को राशन तक पहुंचाई। क्या इन सब का पैसा पेट्रोल के दाम बढ़ाकर निकाला जाएगा? क्या ये कर रही है सरकार? फिलहाल इस सवाल का जवाब मेरे पास तो नहीं है, लेकिन हम ये सब देखना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि वो एक्टर्स कहाँ हैं जो 2011, 2012, 2013 में पेट्रोल के दाम बढ़ते वक्त बड़े-बड़े ट्वीट किया करते थे। माननीय अमिताभ बच्चन जी, आप ये ट्वीट स्क्रीन पर देख सकते हो। रामचंद्र कह गए सिया से ऐसा कलयुग आएगा, गाड़ी खरीदेगा कैश से और पेट्रोल लोन से भराएगा। मैं माननीय अमिताभ बच्चन जी से पूछना चाहता हूं कि पेट्रोल 100 के पार हो गया है, आपका ट्वीट दिख नहीं रहा है। क्या ट्विटर ने आपका अकाउंट बैन कर दिया है? क्या ट्विटर ने आपका अकाउंट सस्पेंड कर दिया है? नहीं तो प्लीज कोई ट्वीट करके हमें कोई संदेश भेजिए या कुछ बताइए कि पेट्रोल का दाम आपको किस तरह इफेक्ट कर रहा है। दूसरा ट्वीट है हमारे माननीय अनुपम खेर जी का। उन्होंने कहा कि मैंने आज अपने ड्राइवर से पूछा कि इतना लेट क्यों आए हो, तो उसने कहा कि मैं साइकिल में आया। तो मैंने उससे पूछा कि भाई तुम्हारी मोटरसाइकिल कहाँ है, तो उसने कहा कि मोटरसाइकिल तो सिर्फ शोपीस के लिए बची है क्योंकि पेट्रोल के दाम बहुत ऊपर है। आप ये सारे ट्वीट स्क्रीन पर देख सकते हैं, किस तरह माननीय अमिताभ बच्चन जी, किस तरह माननीय अक्षय कुमार और किस तरह माननीय अनुपम खेर जी के ट्वीट तब थे जब पेट्रोल 80 या इक्यासी रुपये हुआ करते थे, लेकिन अब पेट्रोल 100 के पार हो चुका है और इनमें से किसी भी व्यक्ति का ट्वीट नहीं आया है। मैं पूछना चाहता हूं कि कहां है स्मृति ईरानी, जो चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर रोड पर तमाशा करती थी कि महंगाई बहुत ज्यादा है, महंगाई को कम किया जाए, सरकार बदली जाए और माननीय मनमोहन सिंह का इस्तीफा मांगा जाता था। लेकिन आज जब पेट्रोल 100 के पार हो गया है तो कोई भी व्यक्ति मुझे सड़क पर नहीं दिख रहा है, कोई भी लोग चिल्लाते हुए नहीं दिख रहे हैं, बड़े-बड़े एक्टर कोई ट्वीट नहीं कर रहे हैं। क्यों? ये सवाल देश की जनता पूछ रही है उन महान लोगों से जो हर छोटी बात पर ट्वीट कर देते थे 2014 के पहले।
जो तेल आप तक पहुंचता है उसमें 60 परसेंट से अधिक टैक्स लगता है, जैसे कि central excise tax, state VAT और डीलर कमीशन। इन सब के बाद तेल आपकी गाड़ी पर पहुंचता है और आपकी गाड़ी रोड पर चलती है। लेकिन जिस तरह पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, ऐसा लगता है कि अब सारी दुनिया खुद ही रोड पर आकर अपने दो पहिया मतलब अपने पैरों के साथ चलना शुरू कर देगी। फिलहाल ये देखना होगा कि सरकार आने वाले समय में पेट्रोल के दाम कम करती है या नहीं, क्योंकि आगे और भी चुनाव है और पेट्रोल के दाम बढ़ते रहे तो बाजी भी पलट सकती है। लेकिन हमें बिल्कुल नहीं के चलते वक्त भाजपा सरकार ने जो निर्णय लिए थे वो कमाल के थे। हमें बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए कि माननीय मोदी जी के जो कड़वे फैसले थे वो आज भारत को, भारत देशवासियों को बचाने में बड़े काम आए। हम कैसे भूल सकते हैं जब भाजपा की सबसे ज़्यादा ज़रूरत महाराष्ट्र में थी तब माननीय नितिन जी गडकरी सबसे आगे आए थे और महाराष्ट्र को बचाने में सबसे बड़ा योगदान उनका ही है। हमें उनके अच्छे कामों को नहीं भूलना चाहिए। लेकिन जिस तरह पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं उससे एक मिडिल क्लास फैमिली किस तरह लाचार हो रही है ये भी ध्यान रखना चाहिए। एक तो देश की जनता के पास काम नहीं, बिजनेस सारे ठप पड़े हैं, सारी दुकानें बंद पड़ी है, घर में खाने के लाले है और उसके बाद बढ़ते हुए पेट्रोल के दाम कहीं ना कहीं मिडिल क्लास परिवार को और लाचारी में ला रही है। मेहमान INBCN news से।